दोस्तों मेरा नाम है मुकेश और आप देख रहे हैं SWAGHUNT TECH। दोस्तों Xiaomi ने धमाका कर दिया है यार poco F1 launch करके, और कल वाली वीडियो पर यार आप लोगों ने जो मुझे रिस्पांस दिया, जो प्यार दिया, उसके लिए बहुत बहुत तहे दिल से धन्यवाद। और दोस्तों आज के वीडियो का टारगेट सिर्फ 700 लाइक्स का है, थोड़ा सा लालच बढ़ गया है लेकिन मुझे पता है कि आप लोग कर दोगे। दोस्तों यहाँ पर क्योंकि आपने इतने लाइक्स करे, आपने काफ़ी क्वेश्चन पूछे हैं poco F1 के बारे में, और अगर आप लाइक्स दे सकते हो तो यार मुझे जो है आपके क्वेश्चंस का जवाब देना बनता है, मेरा फ़र्ज़ है। तो यहाँ पर मैंने लगभग 16-17 क्वेश्चन पिक किए हैं जिनका मैं बारी बारी आपको जवाब दूंगा, और उम्मीद करता हूँ कि आपको poco F1 के बारे में आपका जो भी डाउट्स हैं वो सब इस वीडियो में क्लियर हो जाएंगे। इससे पहले दोस्तों यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही इस बेल आइकन को भी दबा देना ताकि हमारे आने वाले हर वीडियो की जानकारी सबसे पहले आपके पास मिल सके। दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन का आंसर देने से पहले मैं आपको सिर्फ ये कहना चाहूँगा कि ये क्वेश्चन जो है ये आप लोगों द्वारा पूछे गए हैं, और यहाँ पर 20,000 रुपये में ये फ़ोन इस समय बेस्ट फ़ोन है, तो इस बात का आप ध्यान में रखिएगा। बाकी बढ़ते हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन आ रहा है, क्या इसके अंदर IR blaster दिया गया है? तो दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि कोई Xiaomi अपने हर फ़ोन में IR blaster देता है, बट इस फ़ोन में आपको IR blaster देखने को नहीं मिलेगा। तो दोस्तों दूसरा क्वेश्चन आ रहा था यहाँ पर कि Snapdragon 845 ज़्यादा पावरफुल है या फिर Kirin 970। तो मैं यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा कि दोनों ही जो चिपसेट हैं ये अपनी अपनी जगह पर फ्लैगशिप लेवल के हैं, लेकिन यहाँ पर GPU का फ़र्क आ जाता है। देखिए यहाँ पर GPU जो है Adreno 630 देखने को मिलता है आपको Snapdragon 845 के अंदर, वहीं पर आपको Kirin 970 में माली का GPU मिलता है G72 MP12। तो यहाँ पर जो पावरफुल है वो Adreno का GPU ज़्यादा है। तो ओवरऑल अगर कॉम्बिनेशन की बात कर लेते हैं तो Snapdragon 845 चिपसेट जो है वो थोड़ा सा ज़्यादा स्लाइटली एज ले जाता है, यानी कि ज़्यादा अच्छा है Kirin 970 से, क्योंकि इसके GPU का जो है काफ़ी डिफरेंस जो है वो वहाँ पर आ जाता है। लेकिन डे टू डे लाइफ में आपको इन दोनों में कोई फ़र्क देखने को नहीं मिलेगा। तो दोस्तों अगला जो क्वेश्चन आ रहा है यार वो फ्लैश सेल COD को लेकर आ रहा है कि यहाँ पर आपको कैश ऑन डिलीवरी मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो मैंने फ्लिपकार्ट को कॉल किया था यार, वहाँ पर मैंने 2 बार कॉल किया कंफर्म करने के लिए, रीकन्फर्म करने के लिए, लेकिन वहाँ पर एक बंदा बोल रहा है कि मिलेगा, एक बंदा बोल रहा है कि नहीं मिलेगा। मैं तो ये चाहता हूँ कि यार COD मिले यहाँ पर, और मैं तो अपने अगर दिल की बात बताऊँ आप लोगों को, क्योंकि आप लोगों के साथ ही शेयर कर सकता हूँ, Xiaomi को तो कर नहीं सकता भाई, ठीक है, कि मन्नू जैन तो सुनेगा नहीं मेरी, आप लोग भी सुन सकते हो। तो यार मेरे हिसाब से तो यहाँ पर फ्लैश सेल ही नहीं होनी चाहिए, और अगर रखता भी है Xiaomi या फ्लिपकार्ट रखता भी है तो अल्टरनेट डेज पर रखे। मेरा कहने का मतलब ये है कि अगर सोमवार को फ्लैश सेल है तो दूसरी सेल बुधवार को होनी चाहिए, एक दिन का गैप होना चाहिए बीच के अंदर, ना कि एक वीक का। तो क्योंकि हमें बहुत ज़्यादा वेट करना पड़ जाता है, 3-3 महीने लग जाते हैं एक फ़ोन को परचेज करने के लिए। आप लोग क्या कहते हैं इस सजेशन के बारे में जो मैंने सोचा है, खुराफात जो मेरे दिमाग में आई है, ठीक आई है गलत आई है, कमेंट्स में ज़रूर बताना यार मेरे को इस बात का कि फ्लैश सेल ऐसे हो तो मज़ा आएगा, या फिर ना ही हो तो यार सबसे मजे वाली बात है। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन आ रहा है कि यहाँ पर हम full screen pinch to zoom YouTube video देख सकते हैं नहीं देख सकते हैं। तो यानी कि जब हम देखते हैं कि 16:9 में वीडियो चल रहा होता है तो हम उसको YouTube में पिंच कर देते हैं, जूम कर देते हैं, जिससे वो फुल स्क्रीन पर वीडियो आ जाता है। तो सैडली यहाँ पर ये वाला फंक्शन नहीं दिया गया है poco F1 के अंदर, और उम्मीद करते हैं कि सॉफ्टवेयर अपडेट से ये आ जाएगा, कोई इशू नहीं है जिसको मतलब Xiaomi solve ना कर पाए, तो ये कोई मायने नहीं रखता, ये जल्दी सॉल्व हो जाएगा।
उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन आ रहा है कि यार यहाँ पर कोई प्रोटेक्शन दी गई है या नहीं दी गई है। तो यहाँ पर यार काफ़ी डिवाइसेस आते हैं, जैसे कि ऑनर प्ले भी है यार, वहाँ पर भी उन्होंने कोई ग्लास प्रोटेक्शन नहीं दिया है। तो यहाँ पर Xiaomi को एक थम्स अप देना चाहूँगा कि यहाँ पर उन्होंने गोरिल्ला ग्लास दिया है। काफ़ी लोग पूछ रहे हैं कि कौन सा वर्जन दिया है, तो मैं आपको बताना चाहूँगा यहाँ पर गोरिल्ला ग्लास 3 का यूज़ किया गया है, जो कि एक अच्छी बात है।
अगले क्वेश्चन की बात करता हूँ तो यहाँ पर पूछते हैं कि एलईडी नोटिफिकेशन लाइट इसके अंदर मिलती है या नहीं मिलती है। तो मैं कहूँगा कि आपको ऊपर की तरफ तो नहीं मिलती है, लेकिन नीचे चिन्ह पर जरूर मिल जाएगी। यहाँ पर जैसे ही आप चार्जर कनेक्ट करेंगे तो आपको व्हाइट कलर की एलईडी दिखाई देगी।
उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन आ रहा है कि कैमरा किसका अच्छा है, ऑनर प्ले का या फिर Xiaomi Poco F1 का। तो Honor Play मैं काफ़ी दिनों से यूज़ कर रहा हूँ, लगभग 15 दिन से मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ। Xiaomi का जो Poco F1 है वो आने वाला है यार, फ्लैश सेल में परचेज़ करूँगा। आप लोगों को पता है कि मैं हर फ़ोन जो है वो अपने पैसे से परचेज़ करता हूँ। तो यहाँ पर मैं कोई वर्डिक्ट नहीं देना चाहूँगा आपको कि किसका कैमरा अच्छा है, क्योंकि बिना टेस्ट किए आप लोगों को ये चीज़ बोलना ये चीज़ गलत होगी मेरे हिसाब से, और मैं नहीं चाहता कि मैं आपको कोई गलत राय दूँ। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन आ रहा है क्या इसके अंदर फास्ट चार्जिंग मिलती है या नहीं मिलती है। तो डेफिनेटली आपको या इस फोन के अंदर जो है क्विक चार्ज 3.0 का सपोर्ट देखने को मिलता है। और बहुत अच्छी बात यह है दोस्तों कि आपको आउट ऑफ the box ही ये सपोर्ट देखने को मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर आपको जो चार्जर मिलता है वो 9 वोल्ट 2 एम्पियर का मिलेगा, यानी कि फास्ट चार्जर आपको बॉक्स के अंदर ही मिलेगा। तो ये चीज़ मुझे काफ़ी अच्छी लगी है इस फ़ोन की। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पर पूछ रहे हैं कि क्या इसके अंदर सिर्फ 2 सिम कार्ड ही यूज़ कर सकते हैं या मेमोरी कार्ड भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैं आपको बताना चाहूँगा जी हाँ, इसके अंदर आपको हाइब्रिड सिम स्लॉट देखने को मिलेगा। अगर आप अपनी मेमोरी को एक्सपेंड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं एक सिम कार्ड और एक माइक्रो SD card लगाकर। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन आ रहा है कि यार इसकी नोच जो है वो काफ़ी बड़ी है, क्या हम इस नोच को हाइड कर सकते हैं? तो डेफिनेटली यहाँ पर अच्छा ऑप्शन दिया है Xiaomi ने, आप इस फ़ोन को जो है वो नोचलेस कर सकते हैं, यानी कि उसकी नोच को जो है हटा सकते हैं, जिससे आपका फ़ोन 18:9 की डिस्प्ले में काम करेगा। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन आ रहा है कि यहाँ पर क्या कस्टम रोम्स हम इसके अंदर इंस्टॉल कर सकते हैं। तो ये एक बहुत बढ़िया बात लगी है, यहाँ पर इन्होंने ओपन सोर्स कर्नल दिए हैं जिनकी वजह से आप यहाँ पर कस्टम रोम जो है वो इसमें इंस्टॉल कर पाएंगे। तो ये मुझे बहुत अच्छी चीज़ लगी है Xiaomi की। तो अगला क्वेश्चन आ रहा है कि इसके जो कैमरा सेटअप है उनका अपर्चर क्या है और वहाँ पर पिक्सल साइज क्या दिया गया है। तो मैं आपको बताता हूँ कि आपको जो रियर साइड में डुअल कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, जो प्राइमरी कैमरा है 12 मेगापिक्सल का, वहाँ पर जो माइक्रोन साइज है पिक्सल का वो है 1.4 माइक्रोन का, अपर्चर f1.9 के साथ आता है। और वहाँ पर जो दूसरा, और ये सोनी का IMX363 sensor है, और जो सेकेंडरी कैमरा है 5 मेगापिक्सल का, अपर्चर f2.0 के साथ आता है, और ये एक डेप्थ सेंसर है सैमसंग की तरफ से। उसके बाद मैं फ्रंट कैमरे की बात करता हूँ तो यहाँ पर आपको 20 मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है अपर्चर f2.0 के साथ, और यहाँ पर जो पिक्सल साइज है वो 0.9 माइक्रोन है, जो मुझे थोड़ा सा कम लगा, लेकिन ओवरऑल आपको एक बढ़िया कैमरा देखने को मिलेगा। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन आ रहा है क्या ये फ़ोन जो है वो वाटरप्रूफ है? तो भाई 20,000 रुपये में यार क्या क्या मांगोगे यार, Xiaomi से क्या क्या मांगोगे।
एक ये चीज़ मांग लो यार कि फ्लैश सेल ना हो बस, बाकी सब कुछ ठीक है। ठीक है, इस रेंज में आपको IP certification मिलनी बहुत मुश्किल है, तो इस चीज़ की उम्मीद भी मत करो। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन आ रहा है क्या इसके अंदर एंड्रॉइड पाई का अपडेट मिलेगा? तो मैं आपको बताना चाहूँगा डेफिनेटली Xiaomi ने अपने लॉन्च इवेंट में कहा था कि आपको जो है चौथे क्वार्टर में यानी कि लास्ट क्वार्टर में इस साल के आपको एंड्रॉइड पाई देखने को मिल जाएगा और जो सिक्योरिटी पैचेस हैं वो भी आपको क्वार्टरली मिलेंगे। उसके बाद दोस्तों एक भाई का क्वेश्चन था कि इसके अंदर फेस अनलॉक जो है वो सिक्योर है या नहीं है। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसके अंदर जो फेस अनलॉक है वो काफ़ी ज़्यादा रिलायबल है और काफ़ी ज़्यादा फास्ट है, क्योंकि यहाँ पर IR sensor का यूज़ किया गया है जो आपको iPhone 10 में देखने को मिलता है। तो डेफिनेटली यार यहाँ पर फेस अनलॉक का जो फीचर है वो अच्छी तरह से काम करेगा, ये मैं आपको डेफिनेटली कह सकता हूँ। और दोस्तों अगला एक भाई का क्वेश्चन आया था कि कितने यूनिट्स आएंगे फ्लिपकार्ट पर। तो यार अब Xiaomi हर बार यही कहता है कि यार उनके 3 सेकंड में 3 लाख सोल्ड हो गए, 4 लाख सोल्ड हो गए। अब ये यार इनका कोई हाइप क्रिएट करने का मतलब मेरे को तो ऐसा लगता है कि हाइप क्रिएट करते हैं ज़्यादा। आपका क्या विचार है आप मेरे को ज़रूर बताना। और यार एक और बात कहना चाहूँगा कि जो बंदा पहली सेल में 6 GB 64 GB वाला वर्जन खरीद कर लाएगा और हमारे चैनल पर कमेंट करेगा भाई उसको वीरता पुरस्कार दिलवाएंगे हम 26 जनवरी को। 15 अगस्त तो जा चुका है यार, 26 जनवरी को दिलाएंगे, क्योंकि यार जंग जीतने से कम नहीं है Xiaomi का फ़ोन खरीदना पहली सेल में, और वो भी 21,000 रुपये वाला, भाई बड़ा मुश्किल है, उसको वीरता पुरस्कार तो उसका बनता है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको यार लगभग आपके सभी क्वेश्चंस का आंसर मिल गया होगा। अगर अभी भी यार कोई क्वेश्चन रह गया है तो प्लीज़ उसको कमेंट बॉक्स में लिख देना और इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना। अगर थोड़ी सी भी हेल्प मिली हो आपको, अगर आपके भाई की थोड़ी सी भी मेहनत दिखती है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। और 700 का टारगेट है, जल्दी से पूरा कर दो। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में। अपना ख्याल रखिए, अपने परिवार का ख्याल रखिए। धन्यवाद।